Students, trigonometry for 10th class, chapter 8.1, question number 6. If angle A and angle B are acute angles, अगर A angle A और एंगल B acute angles हैं जिसमें cos A equals to cos B दिया गया हो, तो हमें प्रूफ करना है एंगल A जो है वो एंगल B के बराबर है। तो let us see, this is a triangle ABC, जिसमें A और B जो है यहाँ पर एक्यूट एंगल्स हैं, राइट। एक्यूट एंगल्स का मतलब जो कि 90 डिग्री से कम हो, करेक्ट। और C जो है वो राइट एंगल है। नाउ हमें गिवन है cos A equals to cos B, हमें प्रूफ करना है angle A equals to angle B। अब प्रूफ करने से पहले हम COS A और COS B की वैल्यू को निकाल लेते हैं, क्योंकि COS A और COS B हमें इक्वल हैं तो हमें COS A की वैल्यू ही निकालनी चाहिए। सम को बनाने से पहले हमें प्लान करना चाहिए कि हमें किस प्रकार से इसे निकालना है। तो COS A की वैल्यू क्या हो सकती है इन ट्रायंगल ABC में? ABC एक राइट एंगल ट्रायंगल है। COS A की वैल्यू हमने पढ़ा हुआ है एडजेसेंट बाई हाइपोटेनियस। हम COS A की वैल्यू की बात कर रहे हैं, यानी A एंगल की बात कर रहे हैं। तो A एंगल को हमने गौर से देखना है और A एंगल के संदर्भ में हमने देखना है कि A के रिस्पेक्ट में कौन सा साइड अपोजिट है और कौन सी साइड एडजेसेंट है। तो एंगल A के सामने जो लाइन है यानी कि BC वो अपोजिट बनेगी, AC वो एडजेसेंट बनेगी और लॉन्गेस्ट लाइन जो है AB है वो हाइपोटेनियस बनेगी। तो COS A की वैल्यू को हम इस प्रकार से लिख सकते हैं AC by AB, right. AC यहाँ पर एडजेसेंट हो गया और AB यहाँ पर हाइपोटेनियस हो गया, correct. This is equation number one. Let us see. उसी प्रकार से अब COS B की वैल्यू निकालते हैं इसी ट्रायंगल में। Again in triangle ABC cos B equals to cos का तो फार्मूला वही रहेगा एडजेसेंट बाई हाइपोटेनियस, लेकिन साइड से यहाँ बदल जाएंगे क्योंकि हम एंगल B की बात कर रहे हैं। तो एंगल B को respect in with respect with the angle B हम देख रहे हैं कि सामने वाली लाइन जो है वो AC जो है, अब AC अपोजिट बन गई और हाइपोटेनियस तो सेम ही रहेगी, प्लस एडजेसेंट जो है वो BC बन गई। तो COS B इक्वल टू क्या हो सकता है BC by AB, क्योंकि BC यहाँ पर एडजेसेंट है और AB यहाँ पर हाइपोटेनियस है। This is equation number, let us see 2। अब इक्वेशन नंबर 1 और इक्वेशन नंबर 2 को अगर कंपेयर करें, from equation number 1 and equation number 2 हम क्या देख रहे हैं कि cos A equals to cos B, ये तो गिवन है, LHS LHS, तो RHS भी तो इक्वल होंगे, यानी कि AC by AB और BC by AB भी इक्वल होंगे। सो हम लिख सकते हैं AC by AB equal to BC by AB। यहाँ पर AB और AB जो है वो कैंसिल होते हैं, हमारे पास क्या बच गया AC equals to BC। अब आए किसी भी ट्रायंगल में अगर दो साइड्स इक्वल हैं तो उसके बेस के एंगल जो होंगे, उसके अपोजिट जो एंगल्स होंगे वो क्या होंगे, इक्वल होंगे। हम ज्योमेट्री में पढ़ चुके हैं अगर एक ट्राइंगल है और उसके दो साइड्स इक्वल हैं, दैट इज आइसोसेलेस ट्रायंगल, तो इसके जो बेस के एंगल्स होते हैं वो इक्वल होते हैं। तो यहाँ पर भी हमने ए बी सी जो ट्रायंगल है इसमें ए सी और ए बी इक्वल कर दिया। अब ए सी और ए बी अगर इक्वल हैं तो उसके बेस के एंगल यानी कि एंगल ए और एंगल बी जो है वो इक्वल होंगे। सो यहाँ पर हम कह सकते हैं hence angle A equals to angle B. तो angle A equals to angle B जो हुआ वो किस रूल के अकॉर्डिंगली हुआ, तो angles opposite to equal sides are equal. जो भी angles opposite to equal sides होते हैं किसी भी ट्रायंगल में वो आपस में भी बराबर होते हैं। तो इस प्रकार से एंगल ए और इक्वल्स टू एंगल बी जो है वो प्रूफ हो जाता है। तो वेरी इजी, इसे पॉज करें वीडियो को और इसे फिर कॉपी पे नोट कर सकते हैं, राइट, करेक्ट। आइए हम एक बार फिर से वंस अगेन फार्मूला ट्रिक को देख लें। हमने यहाँ पर देखा साइन, COS और TAN, तीन फंक्शंस हैं, ये रिवाइज के लिए हैं। अब इन तीन फंक्शंस के बारे में हमने जाना था कि साइन की वैल्यू होती है ओ बाई एच, COS की वैल्यू होती है ए बाई एच और TAN की वैल्यू होती है ओ बाई ए। तो यहाँ तक ओ, एच और ए का सवाल है, आपको मालूम है कि ओ का मतलब क्या होता है। और इसके लिए फार्मूला ट्रिक बताया गया था कि जो साइन है दैट इज कॉल्ड सोह, COS का और TAN को हमने टो आ के रूप में पढ़ा था, जिसका मतलब होता है अपोजिट साइन की value opposite by hypotenuse, cos की वैल्यू एडजेसेंट बाई हाइपोटेनियस और TAN की value opposite by adjacent. Correct, ये हम पढ़ चुके हैं। इसे हमने दोबारा आपको ट्रिक दिया हुआ है कि आप इसे अपने इनहेरिट कर लें, अपने हार्ट में, दिल में इसे लर्न कर लें, ब्रेन में लर्न करने की जरूरत नहीं है, दिल में ही लर्न कर लें, राइट। अब साइन COS TAN का अपोजिट भी हमने देखा था कि साइन का अपोजिट कॉसेक है, COS का अपोजिट सेकेंड है और TAN का अपोजिट कॉट है। जैसे ही TAN की वैल्यू आपके पास आती है तुरंत आपके माइंड में आना चाहिए कॉट, कॉट तो TAN का अपोजिट होता है और आप एडजेसेंट बाई अपोजिट लिख सकते हैं, राइट। इस प्रकार से ये फार्मूले आपके अंदर बैठ जाने चाहिए, आगे आने वाले एक्सरसाइज में इनकी बहुत ज़रूरत पड़ेगी। So right, thank you, thanks, thanks for watching.